बिल्कुल सही थंबनेल पढ़कर आप आए हैं। देखिए, अखिलेश यादव की अगुवाई में पहली बार सपा में इतने अनुशासित और पारदर्शी तरीके से टिकट बांटे जा रहे हैं कि चाहे नेता छोटा हो या बड़ा, टिकट चाहिए तो सबको बायोडेटा जमा करना पड़ रहा है। हम आपको प्रयागराज की आठ विधानसभा सीटों के लिए टिकट की दावेदारी का वो वाक्या बताते हैं जिससे आप हैरान रह जाएंगे। आठ सीटों के लिए आवेदन मांगे गए थे, लेकिन आठ सीटों पर 112 प्रत्याशी सपा से लड़ने के लिए व्याकुल हैं। राजनीतिक समझ रखने वाले सभी नेता सपा से ही चुनाव लड़ना चाहते हैं। सपा से लड़ने के लिए इच्छुक नेताओं की सूची इतनी लंबी हो गई है कि सपा अध्यक्ष के सामने समस्या खड़ी हो गई है। अभी आवेदन करने वाले सभी लोगों के बारे में डिटेल रिसर्च की जा रही है। उनके चरित्र और सामाजिक गतिविधियों के बारे में पता लगाया जा रहा है। इस प्रक्रिया में तमाम उम्मीदवारों की छटनी होगी। जहां से सपा का मौजूदा विधायक है, उन सीटों से अभी आवेदन नहीं मांगे गए हैं, इसलिए करधना विधानसभा सीट के लिए आवेदन नहीं मांगा गया। आवेदन की आखिरी तारीख 15 फरवरी घोषित की गई है। जल्दी जल्दी आपको बता दें कौन सी सीट से कितने लोगों ने आवेदन किया है। फूलपुर के लिए 23, मेजा के लिए 18, हंडिया में 14 और फाफामऊ से 11 लोगों ने आवेदन किया है। सुरक्षित सीट सोरांव के लिए सात, बारह में आठ और कोरांव के लिए पाँच लोगों ने चुनाव लड़ने की इच्छा जताई है। सपा से टिकट के लिए दावेदारी करने वाले वरिष्ठ नेताओं के अलावा छात्र राजनीति से आने वाले युवाओं की भी लंबी सूची है। इनमें इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष ऋचा सिंह के अलावा पूर्व उपाध्यक्ष अदील हजमा, जौटी यादव, छात्र सभा के जिला अध्यक्ष अखिलेश गुप्ता और गुड्डू, पीयूष श्रीवास्तव, युवजन सभा के संदीप यादव, रविंद्र यादव शामिल हैं। लिस्ट लंबी है, चैनल से जुड़े रहिए, आप तक भीतर की सभी खबरें पहुंचती रहेंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।